एक लड़ के एक mysterious आदमी से मिली और इनकी बीच में extreme intimacy थी वो उसके साथ games खेलता था पर इस relationship में आगे क्या होगा Hello friends, आज मैं आपको 9 and a half weeks in 1986 की एक romantic holiday movie explain करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे like कर दीजेगा बिना किसी तरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है हम हमारी main character Elizabeth को देखते है एक art gallery में काम करती है इनके office में art का exhibition था इसके party के लिए chicken को buy करने के लिए एक shop में आये इस shop में एक आदमी उनके साथ flood कर रहा था Elizabeth उसे ignore कर देती है तब उसके पीछे John आया John बहुत है handsome है Elizabeth ने उसे देखा और उससे बहुत है attracted थी John को भी Elizabeth अच्छी लगी उसने smile किया और वहाँ से चला गया रस्ते से जाद्योग Elizabeth John को एक restaurant में देखती है रात में dinner पर ये सबकली एक artist के बार में बात करते है जो बहुत ही जादा talented है इसके बाद अगले दिन Elizabeth एक market में थी यहाँ पर उसे एक shawl बहुत पसंद आई ये 300 डॉलर्स की थी इसलिए वो buy नहीं करती आगे चलकर एक chicken का toy उसे दिखा जो उसे बहुत पसंद आता है ये वो buy कर रही थी तब ही John ने उसे देख लिया उसके पास आगया कहता है हम जब भी मिलते हैं तुम chicken ही buy करती रहती हो Elizabeth सुनती नहीं तो कहता है तुम मुझे देखकर smile कर रही हो इसके बाद उसे date के लिए एक restaurant में लेकर आया वो गयता है इस place की बहुत सारी history है बहुत सारे gangster या dinner के लिए आया करते थे आज भी या एक gangster आया हुआ था John ने उसे Elizabeth को दिखाया इसके बाद Elizabeth को जो उसका पसंद आया था ये John ने buy कर लिया है ये उसे वो gift देता है खुद उसने उसे पहना दिया इसके बाद चलते चलते river के पास एक house में आये यहाँ का नजारा बहुत ही beautiful था एक दुसरे के profession के बारे में जान लेते है John कहता है मैं पैसे बेचता और sell करता हूँ यानि क्यों stock market में काम करता है John ने Elizabeth से का यहाँ तुम मेरे साथ अकेली आई क्या तुम्हें डर नहीं लगता हम दोनों strangers है मैं तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता हो यहाँ तुम call कर सको इसलिए telephone भूद भी नहीं ये बात सुनकर Elizabeth सश्मूश में डर के वहाँ से चली जाती है अगले दिन ये दुनों फेस से डेट पर आए John उसे फेरी स्विल्वर बिठाता है और नीचे ही नहीं लाता Elizabeth बहुत गुसा थी उसे बहुत मारती है इसके बाद ये Elizabeth की घर पर आए Elizabeth को उसके ex का call आया हुआ था वो तीन साल तक married थे पर उसने Elizabeth को छोड़ा था और अब वही उसे miss करता है John को इन सब बातों से कुछ भी फरक नहीं पड़ता उसे पुछता है क्या मैं तुमारी आखों पर पट्टी बान सकता हूँ Elizabeth ने उसे ना नहीं कहा वो डर रही थी पर फिर भी ये सब करने के लिए ready थी ऐसे ही आखों पर पट्टी बान कर ये दोनों intimate हो जाते है next day जब वह फिर से मिले तो John Elizabeth को उसके घर पर लेकर आता है उसने उसे एक watch gift दी वो गहता है जब भी बारा बजेंगे तब imagine करना कि मैं तुम्हें touch कर रहा हूँ क्या तुम्हें करोगी Elizabeth इसके लिए हाग गहती है जब Elizabeth काम पर थी तो अपने projector पर उसे art देखना था जब बारा बजे तो उसे John की याद आती है ये पर उसे imagine करकर वो अपने आपको please करती है जब ये दोनों फिर से एक साथ थे तो John Elizabeth से बूचता है क्या तुम्हें भुक लगी है Elizabeth कहती कि हाँ John को cook करना अच्छा लगता है वो cook कर रहा था तब ये Elizabeth को कहता है यहावर नीचे सो जाओ फिर से एक एक चीज निकाल कर खुद अपने हतों से खिलाता है इसी तरीके से एक दूसरी के साथ खेलते हुए ये दोनों इंटिमेट हो गए नेक्स डे जब Elizabeth अपने काम पर थी तो इसकी कच्ची फ्रेंड उसे बात कर रही थी उससे कहती है मैं कल पार्टी में थी तुमारे एक सजबन मुझे मिला और हम दोनों इंटिमेट हो गए उसने उसे सौरी कहा Elizabeth ने कहा तुम उसे डेट कर सकते हो उसे इतना ज़ादा अब प्रावलम नहीं था Elizabeth भी अब रिलेशनशिप में है वो मुवान हो चुकी है ये सब बाते हो अपने सब फ्रेंड्स को पता ना चाहती थी इसी वज़े से उसने जौन से बात की कहा तुम मेरे साथ पार्टी में आना जौन इसमें थोड़ा सा भी इंट्रेस्टेंड नहीं था वो उसे कहता है रात का टाइम सिर्फ मेरे लिए है मैं तुमारे लिए कुक करूँगा तुम्हें खाना खिलाऊंगा तुमारी सारी चीजे सिर्फ में ही करूँगा बात करते हुए ही जौन को अपने काम से कॉल आ गया एलिजबेट को घर पर अकेला छोड़कर वो चला जाता है वो उसका वेट करते करते बूर हो रही थी तो उसकी सारी चीजे देखने लग जाती है उसने जौन की कबर्ड में देखा तो उसकी एस गर्ड़्रेंट का या फोटो था जौन ने तभी घर पर कॉल कर दिया वो कहता है कि मैं सोच रहा था तुम घर पर अकेली हो तो क्या कर रही होगी क्या तुम मेरी चीजों को देख रही थी वो कहती कि हाँ इसके बाद वो घर पर आया वो कहता है कि अब तुम्हें पनिश्मेंट मिलनी चाहिए उसने कहा कि वॉल को फेस करो वो सचूच में उसे पनिश्मेंट करने वाला था पर एलिजाबेट इस पर गुस्सा हो जाती है कहती है तुम अपने आपको समझते क्या हो जॉन ने तुरंत उसे सोरी कहती है उसके बास आकर इंटिमेट हो जाता है अगली दिन उसे शॉपिंग कराने के लिए लेकर गया उसे एक सूट ट्राइ करने के लिए कहता है उसने डारेक्ट लिए बाय कर लिया एलिजाबेट कहती है क्या तुम मुझसे पुछोगी भी नहीं क्या मुझे अच्छा लगता है या नहीं जॉण ने कहा कि मैं नहीं बुछने वाला एलिजाबेट जॉण की एस गल्ट्रेंड के बारे में सोच रही थी उससे बुछती है या तुम अपने सबी गल्ट्रेंड का इसी तरीके से खैल रखते थे जॉण इस पर कुछ भी नहीं बोलता इसके बाद इनकी रिलेशन्शिप डेवलोप हो रही थी यह अलग-अलग डेट पर जाते और बहुत सारे मज़े करते है एक दिन जॉण अपने हतों से एलिजाबेट को सूप पिला रहा था एलिजाबेट पुछती है तुमने मुझे क्यों जूज किया वो गहता है मैंने तुम में अपने आपको देखा आज कल एलिजाबेट जॉण को फिगर आउट नहीं कर बाती अपने फ्रेंड के साथ थी तो सह यहती है हमेशा मुझे पता होता है कि क्या चीज हो की जिससे रिलेशन्शिप एंड हो जाएगी जॉण के साथ कुछ भी पता नहीं चलता वो बहुत ही मिस्ट्रियस टाइप है उसके बारे में और भी हो जानना चाहती थी जब एक दिन वो काम पर जा रहा था तो उसका पीछा करती है वो उसके आफिस में बोज़ गए जॉण को भी उसे देखकर अच्छा लगा उसे लेंज के लिए एक रेस्टराण में लेकर आता है यहाँ भी सब लोगों के सामने उसे अपने हातों से खिला रहा था इनके आसबास वाल स्रीट के सब लोग थे एलिजाबेट ने का कि मैं वंडर गरती हूँ तुमारी तरह होना कैसा होगा अब यही उसकी विश कंपलीट करने के लिए जॉण ने एलिजाबेट के लिए कोश्यूम लाया यह बेहन कर उसे एक रेस्टराण में लेकर आता है उसे अपनी लाइफ के बार में बता रहा था तो कहता है दिन राद हम बहुत मेहनत करते है कुछ लोग अपनी फैमिली के पास जाकर थोड़ा सा टाइम स्पेंट करते है और फेस है दिन पर बहुत मेहनत पर मैं एक लड़की से मिला हूँ जो बहुत ही अमेजिंग है मैं बिली नहीं कर पाता कि मैं उसके साथ हूँ एलिजावेट को ये बहुत अच्छा लगा ये दोनों स्टीट से जा रहे थे तो एक गाड़ी की वज़े से इन पर पानी गिर गया एलिजावेट उन्हें गालिया देती है उन लोगों ने सचूच में काड़ी रोक ली उन्हें मारने के लिए उनके पास आ रहे थे एक दोनों वहाँ से भाग जाते है भागते भागते एक टनल में आये जौन उन लोगों को बहुत मारता है इसके बाद यही इसी टनल में दोनों इंटिमेंट हो गए एक दिन ये फिर से शॉपिंग के लिए आये हुए थे एलिजावेट को एक गोल नेकलेस बहुत पसंद आया जॉन ने का अगर तुम्हें अच्छा लगा तो डारेकली ले लो एलिजावेट डारेकली अपने पॉकेट में रख कर वहाँ से चली जाती है सिर्फ थ्रिल के लिए ये सब जीज़े हो कर रहे थे इसके बाद बेड़ बाय करने के लिए जॉन को इसके बाय में कुछ भी पता नहीं था वहाँ के सेल्समैन के सामने ही वो एलिजावेट को इस पर सोने के लिए कहता है उसने सेल्समेन से बात की कहा तुम्हें जो अच्छा लगे उसी तरीकी का बेड़ चूज कर लेना उससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता वो यहां सिर्फ एलिजाबेट के साथ एडवेंचर के लिए आया हुआ था इस बेड़ पर ही वो एलिजाबेट को टच करने लगता है इसके बात वो एलिजाबेट को स्टिक बाई करने के लिए लेकर आया लोगों के सामने ही वो एलिजाबेट को मार कर देखता है ये लोग ये देखते ही रह गए थे इस सब को यूज कर गर ये रात में इंटिमेट हो जाते है नेक्स्ट हम देखते हैं कि एलिजावेट के आर्ट गैलरी में एक एक एकजिबिशन था एक ब्रिलियन पेंटर के बारे में बात चल रही थी, वो आज़कल इनके पास आता नहीं तो एलिजावेट को जाकर खुझ से उसे बात करनी पड़ती है उसने उसे जाकर याद दिला दिया ये तुमारा एक्जिबिशन है वो कहती है तुमारी पेंटिंग्स बहुत ही ब्यूटिफूल होती है, पेंटर कहता है एक मुवमेंट बहुत ही फिमिलियर होता है पर फिर भी सबसे स्ट्रेंज हम उसे समझ नहीं पाते है यही चीज़ एलिजावेट और जान के रिलेशनशिप को डिफाइन करती है ये मुवमेंट फिमिलियर तो है पर फिर भी उसे समझ नहीं पाती है एक दिन जॉन ने एलिजावेट से कहा मेरे लिए फ्लोर उपर क्रॉल करो उसे पैसे फेक रहा था एलिजावेट उसका सब कुछ मानना चाहती है ये करने की कोशिश भी करती है पर उसे सही नहीं लगता उसने उसे मना किया पर जॉन क्यारेक्टर में था वो कहता है तुम मु जॉन एलिजावेट को कॉल करता है उसने एक होटेल का एड्रेस दिया जहाँ पर उसे मिलने के लिए बुला रहा था होटेल पर पहुशने के बाद एलिजावेट को जॉन ने फिर से कॉल किया वो कहता है मैंने ट्रॉवर में तुम्हें पहनने के लिए कुछ रखा हुआ ह एक ब्यूटिफुल जड्रेस था जॉन उसके पास आया उसकी आखों पर उसने पट्टी बान दी जॉन ने अपने साथ और एक लड़की को लाया हुआ था ये लड़की एलिजाबेट को टच करने लगती है एलिजाबेट को लगा कि शायद जॉन ही है इसके बाद उसके सामने ही जॉन उस लड़की के साथ इंटिमेट होने लग गया था इस बाद पर एलिजाबेट बहुत गुसा हो गए जॉन को कल एलिजाबेट ने मना गया था तो उसका वे था उसे पनिश करने का वो एलिजावेट को गुसे में देखकर उसके पीछे विजह आता है उसे उसने गले लगा लिया आज रात एलिजावेट की पेंटिंग की एक्जिविशन थी आज कल उसके साथ जो भी हो रहा है इस वज़े से वो बहुत रूई रात में वो जॉन के पास आई थी सुबा होने पर डिस्टरब होकर यहां से वो जा रही थी जॉन समझ गया इसायद वो आपस नहीं आएगी उसके पास आता है जॉन अपने बारे में एलिजावेट को कुछ भी बताता नहीं था अब वो उसे बताने लग जाता है वो एक छोटे से टाउन से आता है उसे पास ब्रदर और सिस्टर्स थे उसने अपने आपको बहुत काबिल बनाया था इसी वज़े से आज हो मिलिनेर है एलिजावेट कहती है यह आप बहुत ही लेट हो चुका उसने उसके साथ जो भी किया यह सब गलत था वो कहती कि मुझे पता था कि हम दोनों की रिलेशनशिप जादा टाइम तक नहीं चल सकती है पर यह बहुत दूर तक चली है जॉन कहता है कि मैरी बहुत सारी गलफेंड्स थी पर तुम्हारे साथ मैंने जो फिल किया यह मैंने कभी भी फिल नहीं किया था प्लीज रूख जाओ एलिजावेद यहां से चली जाती है जॉन कहता है मैं 50 तक काउंट करूंगा वो काउंट करता रहा एलिजावेद भी मूडी पर वो डिसाइड करती है कि उसे फिर से उसके पास वापस नहीं जाना वो इस तरीके से हमेशा गेम्स नहीं खेल सकती है और जॉन जी इस तरीके से उससे टीट करता है या वो डिजर्ब नहीं करती वो खोद एक इंडिबेडनेंट लटकी है इस तरीके से उसे कोई भी ट्रीट नहीं कर सकता यही है मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजएगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आत रहते हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल नोटिवेशन आइकों दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमोई के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये